हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का नए podcast में। जैसे कि आप लोग हमारे स्पिरिचुअल एस्ट्रोलॉजी podcast को बहुत प्यार देते हैं और पब्लिक की बहुत ही प्यारी डिमांड पे हमने बुला लिया है फिर से one more time Sakshi ji and Sanjeev ji को। आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी ऊपर ग्रह भारी हैं, आपकी दशा बुरी चल रही है, क्या होने वाला है आपके साथ, तो उस बारे में आज हमारे साथ बहुत ही प्यारे गेस्ट मौजूद हैं उस बारे में बात करने के लिए। उससे पहले हम बात करने वाले हैं 2024 कैसा साल होने वाला है अपनी जनता के लिए। तो सर स्वागत है आप दोनों का सबसे पहले तो।
Welcome sir welcome ma'am.
बहुत बहुत धन्यवाद मेरे मालिक, मेरे प्रभु, मेरे देवता।
अरे सर
अरे वाह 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 वाह।
सर हम फिर से मिल ही लिए वैसे क्यों,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सही बात है, सही बात है।
आपने टाइम निकाल लिया हमारे लिए, हम बहुत खुश हैं आज।
आपके साथ मुझे ऐसा लग रहा है आप मिलते ही रहोगे आगे भी, है ना?
देखिए, आप लोग इतने हमारे ऊपर कृपा कर रहे हैं, आप हमें बार बार बुला रहे हैं, कैसे हम धन्यवाद करें, धन्यवाद के लिए शब्द नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको तहे दिल से बिल्कुल नमन होकर धन्यवाद करना।
अरे sir,
अरे sir thank you so much sir.
और प्लीज़ एक मिनट, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सॉरी, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों को परख हो रही है कौन एस्ट्रोलॉजर असली है कौन नकली है। इस ज्ञान के बारे में, इस इस विद्या के बारे में लोगों को जागरूक हो रहे हैं। हमारी नई पीढ़ी को आप जोड़ रहे हैं सनातन धर्म से। इससे बड़ा पुण्य वाला काम नहीं है कोई भी, क्योंकि हमारी नई पीढ़ी क्या कर रही थी, माँ बाप को बुरा भला बोलना, माँ बाप का कहना ना मानना, दुर्विचार, दुर्व्यवहार, नशों में पड़ना, पढ़ाई लिखाई ना करना, गंदी हरकतों में पड़ना। लेकिन आप क्या कर रहे हैं तीनों, आप नए यूथ को नई जागरूकता के साथ और नई नई हमारी संस्कृति के साथ जोड़ रहे हैं।
आप इसको ये मान लीजिए कि हमारी दशा बहुत सही चल रही है, हमारे ग्रह बहुत सही चल रहे हैं कि हम इस पुण्य काम में आ गए और ये एकदम इवेंचुअली ना होते चला गया हमारे साथ।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। बिल्कुल
और सर अपने धर्म से तो मतलब सनातन धर्म इतना पुराना धर्म है।
बिल्कुल बिल्कुल
और आपकी वजह से लोगों की हेल्प हो रही है, तो चलो सारे काम इकट्ठे हो रहे हैं।
हाँ।
तो सर अब अभी दिसंबर का महीना चल रहा है, सबके मन में एक ही डाउट है, अगला साल कैसा होने वाला है, क्या होने वाला है?
बिल्कुल, अगला साल सतर्क हो जाइए, बिल्कुल सावधान।
अच्छा।
शनिदेव आ रहे हैं न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, न्यूमरोलॉजी से शनिदेव आ रहे हैं और शनिदेव कर्म प्रधान है।
अच्छा।
सबसे पहले बता देता हूं झूठे एस्ट्रोलॉजर्स को, सावधान हो जाइए भाई।
<laughs>
हाँ।
अगर आपने टिकना है और चलना है तो सच्चाई से चलिएगा अगले साल। सबसे पहली बात, क्योंकि भाई सोच समझ के चलेंगे तभी कुछ होगा। और शनिदेव कहते हैं न्याय के देवता हैं, आप सबसे झूठ बोल सकते हैं, शनिदेव से नहीं बोल सकते। एक बारी को आप कोर्ट में जज को या वकील को झूठ बोल सकते हैं, शनिदेव को झूठ नहीं बोल सकते। अगले साल जो सच्चाई पे चलेगा, मेहनत करेगा, सबको, किसी को धोखा नहीं देगा, वो सफल होगा। सबसे पहले
और और सर जो इस साल धोखा दे के बैठे उनका हिसाब नहीं होगा अगले साल।
उनका <laughs> यही तो मैं कह रहा हूँ, तैयार हो जाइए, अब सबका हिसाब होना है अगले साल,
<laughs>
अच्छा।
ये गारंटेड लिख दिया गया है अब। और कईयों की पोबारा होगी और कई बेचारे रोएंगे।
सर यही बात करते हैं, ऐसी कौन सी राशि हैं या ऐसी कौन सी कुंडली है जिनके लिए ये साल अच्छा होने वाला है और किनके ऊपर शनि भारी होने वाला है?
देखिए, सबसे पहले तो सोने और चांदी में उछाल आएगा, बिल्कुल आएगा, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, और ज्यादा।
और कंस्ट्रक्शन जो आप देखते हैं, जैसे मकान बन रहे हैं, कंस्ट्रक्शन चल रही है, अब शनि का साल है, अब देखिएगा बिल्डरों की वाहवाही हो जाएगी। लोहे का काम, बिल्डर, मतलब अब रेट इतने बढ़ने वाले हैं, हो सके तो एक एक फ्लैट ले ही लीजिए आप लोग भी।
<laughs> सही बात है।
बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल मेरे मालिक प्रभु,
जो लोग भी प्लानिंग कर रहे थे संजीव जी बहुत समय से, उन लोगों, हाँ
जो भी जो भी प्लानिंग कर रहे हैं वो सारे ले लें फटाफट से, क्योंकि अगला साल ज़रूर प्रॉपर्टी के रेट बढ़ेंगे, गारंटी वाली बात है
सर ये एरिया वाइज भी डिपेंड करता है, पूरे इंडिया में ऐसा है।
वेस्ट की डायरेक्शन में ज़्यादा बढ़ेंगे, जैसे बॉम्बे हो गया, अब आपका वेस्ट जैसे ये गुड़गांव हो गया, इस तरह से बाकी जगहों पे भी बढ़ेंगे। लेकिन ये प्रॉपर्टी तो खैर कहीं पर भी हो सकती है, तो प्रॉपर्टी अगर ऑन the whole देखें तो बढ़ेंगे बढ़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। और कंस्ट्रक्शन देखिएगा आप इस इस साल, मतलब अगले साल आप कंस्ट्रक्शन देखिएगा, इतनी कंस्ट्रक्शन होगी, मतलब नीचे से ज़मीन से जड़ से मकान टूटेंगे और बनेंगे दोबारा अलग अलग फ्लोर करके। पिछ पहले भी कई सालों पहले भी बूम आया था इस चीज़ का, दोबारा आएगा, आप देखिएगा। सोने चांदी के रेट देखिएगा कितने बढ़ेंगे, आपको मज़ा आ जाएगा। पेट्रोलियम, गैस, माइनिंग, इसमें देखिए कितना काम बढ़ जाएगा आप।
मतलब बहुत ज़्यादा जनता पैसा कमाने वाली है, पैसा आने वाला लोगों के घरों में, लेकिन कुछ चुनिंदा लोगों में।
लेकिन चुनिंदा चुनिंदा लोग और चुनिंदा कामों का बिल्कुल ध्यान रखना है, लेकिन वह विचारी छोड़नी पड़ेगी अगले साल लोगों को थोड़ी सी।
ये क्या है सर?
वह विचारी इन द सेंस शराब, सिगरेट, मांस और लूट घसूट, झूठ, इस चीज़ से थोड़ा सा सावधान होना पड़ेगा जी आप लोग, मतलब आप लोगों को
सर हमने नहीं बोला किसी से झूठ।
सर हम नहीं लूट रहे सर।
नहीं नहीं नहीं,
अरे हम तो आपको लुटेरे लग रहे हैं।
मतलब असली और नकली की पहचान हो जाएगी अब अगले साल। असली कौन, नकली कौन, मतलब वही वाली बात है, झूठ पे ना चले तो बढ़िया है, वह बेचारी छोड़नी पड़ेगी।
सर राशि के हिसाब से अगर आप बता सकते हो इसको कि बुरा किसके लिए रहेगा, अच्छा किसके लिए रहेगा?
तो देखिए जैसे कि अगर मेष राशि, जैसे कि हम एरीज को लेते हैं, पहले सबसे पहले राशि होती है, वैसे बारह राशियाँ होती हैं, तो मेष राशि वालों के लिए तो बहुत ही बढ़िया है, उनको ग्यारह गुना फल अब शनिदेव जो है वो देने आ रहे हैं। एक तो शनि का साल हो गया और शनिदेव उनके ग्यारहवें भाव में बैठकर शशयोग बना रहे हैं, और बाकी प्लैनेट्स की भी पोजीशन देखें तो ग्यारह गुना लाभ उनको ज़्यादा होगा। और ऐसे ही वृषभ राशि है, वृषभ राशि यानी टॉरस, तो टॉरस वालों को भी उनके उनके वर्क प्लेस में उनके बहुत ज़्यादा उनकी जो है सिचुएशन चेंज होने वाली है, पैसा आने वाला है। और ऐसे ही मिथुन राशि होती है जिसको हम जैमिनी बोलते हैं, तो उनके लिए भी उनकी किस्मत जो है वो खुलने वाली है। किस्मत में जो जो चीज़ें उनको बहुत समय से स्ट्रगल चल रहा था वो सब उनको मिलने वाला है। कर्क राशि वालों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि कर्क राशि जो है ये हमारा कैंसेरियन जो है, वहाँ पर जो ये व्यभिचारी करेंगे तो यहाँ पर कर्क राशि वालों के लिए तो कहते हैं कि यहाँ पर आपके लिए अगर आप ड्रिंक और नॉनवेज को नहीं छोड़ेंगे तो यहाँ पर शनिदेव जो है नंगी तलवार लटका देंगे और किस वक्त वो तलवार कट जाए और बंदा खत्म। तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखकर चलना पड़ेगा कर्क राशि वालों को और कैंसेरियंस को। और लियो की अगर हम बात करें तो यहाँ पर शनिदेव, लियो क्या है, सिंह राशि है। आपको पता ही है कि शनि की और सूर्य की कभी नहीं बनी है पिता पुत्र की, लेकिन शनि को यहाँ पर अब सप्तम भाव में आकर, और वो भी शनि के साल में आकर यहाँ पर सिंह राशि वालों को यानी लियोस को पैसा देना पड़ेगा मजबूरी में, और वो भी लाखों रुपए आएंगे उनके पास, सिंह राशि वालों को भी।
ओ।
और कन्या राशि वालों का तो मैं कहती हूँ कि जितने लोगों का जो कर्ज चल रहे थे, जिनके डेप्ट थे, कर्ज थे, जिनके रोग थे, ऋण थे, शत्रु थे, सब खत्म करने के लिए शनिदेव आ गए हैं। सिर्फ और सिर्फ उनको जो है ना इस साल में थोड़ा सा मकान ना खरीदे वो लोग। और वैसे तो अपनी पत्रिकाओं पे ज़्यादा डिपेंड करता है ये सब चीज़ें, और लोहे का सामान खरीदने से उनको बचना चाहिए। उसके बाद नहीं तो वो शत्रु हंता योग बनाकर शनिदेव जो है सब कुछ उनके लिए पोबाना करने के लिए आ गए हैं।
अच्छा।
ये है। और तुला राशि वालों की बात करें तो यहाँ पर तुला राशि वाले और लिब्रन्स जो भी हैं, तो यहाँ पर इनका थोड़ा सा हेल्थ रिलेटेड इशू यहाँ पर इनको आएंगे। जैसे कभी कुछ बाजार से कुछ खा लिया, पार्टी वार्टी में चले गए तो ओवर ईटिंग हो गई, वहाँ पर थोड़ा सा फूड पॉइजन हो गया, ये सब आपको सिम्टम्स ना शनिदेव के ये साल आने से पहले तीन महीने पहले आने भी नजर आ जाते हैं कि हमारे साथ में ये चीज़ हो रही है तो हमारे साथ में ये चीज़ें नज़र आने लग जाएंगी कि क्या अच्छा हो रहा है क्या अच्छा नहीं हो रहा है। जिनको इतनी ग्रहों की नॉलेज नहीं है उनको महीना सवा महीना पहले समझ में आने लग जाता है कि क्या हो रहा है। अब आ जाते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए यानी स्कॉर्पियंस के लिए, तो यहाँ पर जो है उनकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें थी, प्रॉपर्टी नहीं बिक रही थी, प्रॉपर्टी लेनी थी, तो वो उनके लिए बढ़िया आने वाला है इस साल। और अगर हम बात करें क्या कहते हैं कि वृश्चिक के बाद धनु राशि वालों के लिए, तो वो उनके लिए भी बहुत बढ़िया साल है। उनकी एडवेंचर करके और जो यात्राओं के द्वारा उनको पैसा आएगा बहुत ज़्यादा। उनके जो है छोटे भाई बहनों को उनको बस अपने खुश रखना है और उसके बाद उनके पास बहुत सारा पैसा आने वाला है। और अगर हम बात करें मकर राशि वालों की, तो मकर राशि वालों का तो धन योग जाग जाएगा।
अच्छा।
ये डेढ़ साल जो है उनके लिए बहुत ही बढ़िया है। और वैसे आठवां आठ नंबर का साल भी धनु राशि वालों के लिए अच्छा है, तो आपके लिए धन आएगा। और कुंभ राशि वालों के लिए थोड़ा सा सतर्क और सावधान रहना है। कोई थाना, कोर्ट, कचहरी या कोई बदनामी इन लोगों की हो सकती है, जिसको हम बोलते हैं एक्वेरियस। वैसे भी ये जो है ना बड़े इमोशनल लोग होते हैं। और जो है मीन राशि वाले यानी कि पाइसेस, अगर हम उनकी बात करें तो उनके भी विदेश जाने के योग बन सकते हैं, कुछ उनके फॉरेन सेटलमेंट के योग बन सकते हैं, या कोई एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का काम जो है वो शुरू हो सकता है। तो ये है बारह राशियों का हाल।
मैम आपने तो ऐसा बताया है एक गो में, जैसे न्यूज में नहीं साठ सेकंड में साठ खबरें।
वाह। सही में।
<laughs> बहुत ही सही मैम, बहुत ही।
और मैम जैसे शनि का पीरियड आ, आ रहा है तो किसी की अगर साढ़े सात ही चल रही है तो उसको कैसे रहेगा?
हाँ, उन लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है भाई, साढ़े साती वालों को तो।
देखिए, जो साढ़े साती वाले हैं प्रभु जी, साढ़े साती वालों को विशेष रूप से ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें मानसिक रूप से, फाइनेंशियली, मेंटली और फिजिकली दिक्कत ज़रूर आएगी। अब देखिए, किसको ज़्यादा आएगी, किसी को कम आएगी, लेकिन आएगी ज़रूर। अब हमने क्या करना है, साढ़े साती में सिर्फ सिंपल सा आपने क्या उपाय करना है। अब देखिए, कई कई लोग कह देंगे भाई जाइए आप जाके ना शनिदेव पे तेल चढ़ाइए, लेकिन आपको मैं एक राज की बात बता दूं, साढ़े साती देने के लिए भी आते हैं करोड़ों रुपए। एज ए एग्जाम्पल, मैं किसी का एग्जाम्पल नहीं देता, मैं हमेशा आपको पता है मेरे मालिक अपना ही एग्जाम्पल देता हूँ। मेरी जब साढ़े साती शुरू हुई तो हम डाउन टू अर्थ थे। मेरी जब साढ़े साती शुरू हुई, हमने जैसे टेक ऑफ होता है ना प्लेन का, ऐसे टेक ऑफ किया और आनंद आ गया, मतलब करोड़ों रुपए हमने कमाए मेरी साढ़े साती में। अगर मैं उस समय क्या करता, क्या जाके डाल देता, मतलब तेल चढ़ा देता शनिदेव पे, तो वो करोड़ों रुपए आते ही ना।
अच्छा।
ऐसा नॉर्मल लोगों के साथ भी होता है।
तो वो शांत हो जाते हैं बेसिकली आपके जो प्लैनेट्स हैं।
शनिदेव देंगे ही नहीं ना आपको। अगर किसी का उच्च का शनि है और या सप्तम में बैठा है, दसवें में बैठा है, ग्यारहवें में बैठा है, नवम में बैठा है, बारहवें में बैठा है, अच्छा शनि बैठा हुआ है, आप जाके तेल चढ़ा रहे हैं शनिदेव पे, आपके करोड़ों रुपए गायब। बड़ी बड़ी फैक्ट्री आपकी बंद हो जाएंगी, उसके बाद खत्म हो जाओगे आप। तो साढ़े साती में सबसे पहले अंधों को पकड़ लो आप।
अच्छा।
बिल्कुल अंधों, दस अंधों को खाना खिलाइए। और मैं आपको भी कहता हूँ ये वाली बात, जब भी कोई आपको अंधा मिले, अगर आपके पास खाने के लिए नमकीन पड़ा है, आप दे के देखिए, मीठा नहीं देना, प्रावधान ये है दस अंधों को खिलाइए, लेकिन एक भी दिख जाए दे के देखिए, मैं कह रहा हूँ चमत्कार देखेंगे आप उसके बाद। साढ़े साती वालों को अंधों को जरूर खिलाना चाहिए। ये सबसे सिंपल, अच्छा और कारगर उपाय है, इसका कोई नुकसान नहीं है। और साढ़े साती वालों को चावल लेने चाहिए, रात को भिगोने चाहिए दूध में और जाके सुबह कौओं को खिला देने चाहिए। शनि का है तो जो भी फंसने लगे तो वो जय शनिदेव, अंधों को पकड़ लो बस।
और शनि को क्या पसंद है? डिसिप्लिन। तो लोग कहते हैं ना कि हम तो इतना शनि का जाप करते रहते हैं, तो हम शनि के मंत्र का जाप करते हैं, शनि को डिसिप्लिन पसंद है, तो अगले साल आपको डिसिप्लिन में रहना है, ठीक है।
बिल्कुल
अगले साल आपको सिस्टमेटिकली हो जाना है, आपको अगले साल बिल्कुल पंचुअल हो जाना है। तो जितनी पंचुअलिटी अगर हम दिखाएंगे अपने काम में, अपने हर चीज़ में, अपने डेली रूटीन में, तो शनिदेव जो है ना वो मनी, और जिन लोगों का साल न्यूमरोलॉजिकली, जिन लोगों का साल आठ नंबर का है, यानी कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जो डेट ऑफ बर्थ जो है वो तो सिक्स पे है ना, आपका मूलांक जो है ड्राइवर नंबर सिक्स है, तो यानी सिक्स और एट का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया है।
हाँ, सिक्स सिक्स मुलांक।
तो अब शनि सिक्स का नंबर है, शुक्र का है, और वो आठ नंबर हो गया आपका, तो यानी कि शुक्र और शनि जब मिलेंगे तो ऐश ही ऐश आपकी जीवन में अब होने वाली है अगले साल। और आपका अगर पर्सनल ईयर भी अगर आपका आ जाए ना, अगर आठ पे, जिन जिन लोगों के पर्सनल ईयर है आठ पर, पर्सनल ईयर वो होता है कि जैसे कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ जो है, हमने बात करी थी अभी हमने थोड़ी देर पहले कि आपका चार और नौ है, चार, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है?
पर्सनल ईयर क्या होता? हाँ हाँ। थर्टी फर्स्ट
थर्टी फर्स्ट, आगे मंथ क्या है?
अगस्त।
अगस्त। तो आठ और चार कितने हो गए?
बारह।
बारह। बारह में दो हज़ार चौबीस को जोड़ लीजिए, आपका जो डेट है, आपकी जो मंथ है, उसमें अपना 2024 को जोड़ लीजिए, सबसे आसान तरीका है। अब आपका 2024 का तो आठ आ गया, और उसके बाद आपका कितना हुआ, बारह और आठ बीस, यानी कि पर्सनल ईयर आपका दो नंबर का है।
बारह और आठ बीस।
अब दो नंबर यानी कि चंद्रमा मून, यानी कि मूड बड़े फ्लक्चुएशन होंगे
फ्लक्चुएट होने शुरू हो जाएंगे अब आप।
अगले साल।
अगले साल, यानी कि इस साल में मून, हाँ मूड फ्लक्चुएशन हो जाए शुरू, हाँ मूड्स,
अब हो सकता है अभी से ही इसी साल से आपको पता चलने लग जाए कि आपके मूड स्विंग होना शुरू हो जाएंगे।
हम्म।
अब
ओके।
लेकिन अगर आप जब जैसे अब अपने काम के अंदर मैनेजमेंट बहुत अच्छी तरह से कर लोगे, क्योंकि दो नंबर का जो पर्स, दो नंबर का जो साल होता है ना, वो मैनेजमेंट करने के लिए बड़ा अच्छा होता है। तो हर चीज़ को मैनेज बहुत अच्छी तरह से कर लोगे, अपने काम में और फोकस करोगे। जैसे एक माँ होती है ना, माँ माँ कैसे करती है, सब सारा घर संभाल लेती है, तो ऐसे ही आप अपना पूरा चीज़ों को संभाल लोगे। तो लेकिन इमोशनल हर्ट हो जाओगे, कोई गर्लफ्रेंड से लड़ाई हो गई, कुछ हो गया या कोई बात हो गई, तो मूड स्विंग बहुत होंगे।
मूड स्विंग्स होंगे भाई।
तो ये इससे हम प्रिडिक्शन निकालते हैं।
मैनेज तो मैम ये अब भी बढ़िया करते हैं, मैनेज तो मैनेज तो बढ़िया करते हैं।
हाँ जी, मैनेज तो ये मैनेज तो वैसे ही बढ़िया कर,
ये मैंने आपको पिछली बार भी आया था जब मैंने इनकी पत्रिका देखी थी, इनका मंगल लगन में है।
हाँ।
मैंने कहा था, मैंने कहा था ये सेनापति आगे चल के सारी सेना होगी इनकी।
हाँ।
तब आपने कहा था हाँ जी गुरुजी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
सेनापति का क्या काम है? आगे चलना और सेना को अपने हुक्म से चलाना, अपने असूलों से चलाना।
और संजीव जी वैसे भी इकतीस नंबर है इनका, तो इकतीस से चार आता है, तो चार नंबर राहु का होता है।
चार नंबर राहु
राहु जो है ना कलयुग का राजा है।
राजा है।
राहु क्या है? कलयुग का राजा। लोग कहते हैं राहु खराब है, राहु खराब है, राहु खराब है। अरे राहु को आप मनाकर तो देखिए, राहु के अकॉर्डिंगली चल के तो देखिए, राहु जितना आपको करोड़पति छप्पड़ फाड़ कर देता है, लेकिन जब शनि देता है ना, तो शनि जब मनी देता है तो वो स्टेबिलिटी वाली मनी देता है, यानी कि पैसा देगा ना तो आपको अमीर अमीर करोड़पति बना देता है शनि।
वेल्थ बिल्डिंग, वेल्थ
और अगर आपको अचानक से पैसा आ गया, भाई वो मर गया, पैसे सट्टा में पैसा आ गया, करोड़ों रुपए चले गए, कैसीनो चले गए, ये सब राहु है।
हाँ।
तो ये राहु जो है ये अचानक पैसा देता है, और शनि जो है ये स्टेबिलिटी वाला पैसा देता है।
स्टेबिलिटी और लॉन्ग टर्म के लिए।
अब जो अब अगले, हाँ हाँ विचार है, तो जितने लोगों के, हाँ जितने लोगों के रिलेशनशिप अब खराब हुई थी इस साल में, क्योंकि ये साल केतु का था, ये सात नंबर का साल था, जिन लोगों के रिलेशनशिप बड़ा डिस्टर्ब किए केतु ने, तो उनके रिलेशनशिप में अब इम्प्रूवमेंट आ जाएगी।
राहु ही तो विचार है साक्षी जी, विचार इनके आइडियाज बड़े फास्ट होते होंगे, बड़े फास्ट। बिल्कुल
अगले साल में स्टेबिलिटी का साल होगा तो उन लोगों के में इम्प्रूवमेंट आ जाएगी।
अच्छा सर, आप बता रहे हो कि अगले साल डिसिप्लिन में रहने का साल है, लोगों को ड्रिंक, स्मोक, नॉनवेज से दूर रहना चाहिए, बट कई लोगों की एडिक्शंस भी हैं, तो एडिक्शन छुड़ाने का भी कुछ उपाय लाए हो आप?
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे मालिक, मेरे प्रभु, मेरे देवता, मेरे आका, इतना।
<laughs> सर हमें बड़ा अजीब हो जाता है कि हम क्या ऐसे आका वाका हो गए।
देवता आका इनको बोलने की आदत है ना, जब जब इन्होंने तंत्र की सिद्धि करी थी ना, तो ये आका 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 याद आ गया आपको, आका।
अच्छा,
तो ये जो आका इनको बोलने की बड़ी, बड़ी मेरे आका, तो वहां से आदत पड़ी है।
ये स्टाइल बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया।
अनोखी स्टाइल है, अनोखी आप।
अब जैसे अगला साल शनि का है, अब शनि जो है, शनिदेव, वो कहते हैं भैया सुच्चे हो जाओ, अच्छे कर्म करो। अब क्या है, ये नई पीढ़ी के लिए भी बहुत बढ़िया रहेगा। अब कई माएँ हैं बेचारी, पेरेंट्स हैं, वो नहीं छुड़वा पा रहे, नशा मुक्ति क्या सब करके देख लिया, कस्में चढ़ा लिए, नहीं मानते बच्चे आजकल। अब अब मैं एक एग्जांपल सुनिएगा ध्यान से।
चली से रख लेते हैं।
एक हमारे स्कूल टाइम में हमारा फ्रेंड था, तो उसकी मम्मी ने कहा कि बेटा तेरे को मेरी कसम है अगर सिगरेट पे मुंह लगाया, तो उसने क्या किया, सिगरेट यहाँ फंसाता था चूची उंगली में और यूं पीता था वो,
कौन सी उंगली में?
ये चूची उंगली, लिटिल फिंगर, लिटिल फिंगर,
अच्छा,
सर इसे हम छोटी उंगली कहते हैं, आप क्या कहते हो?
चूची। उसका दिमाग देखो कहाँ तक चला गया,
ऐसे दूर दूर से ले रही है।
दूर से ही मतलब आनंद आ रहा पूरा पूरा। अब तो अब देखिए क्या करना है, घर में बैठे बैठाए माताओं बहनों ने क्या करना है, एक मोमबत्ती लेनी है, ठीक है जी, सफ़ेद रंग की, और एक पेपर पे जैसे बच्चे का नाम लिखना है, कोई भी नाम लिख दो, और नाम आप लोगों का नहीं लूँगा। <laughs> तो नाम लिख लेना राहुल, राहुल, राहुल करके नाम लिखना है।
राहुल फॉर एग्जांपल। हाँ
और इसकी जो सिगरेट या शराब या बड़े बड़े नशे हो गए हैं आजकल तो, कोकीन, चिट्टा, इंजेक्शन जो चलते हैं, वीड, सुल्फा, गांजा, स्मैक, कितने कितने नशे चल रहे हैं, वो लिख के और मनी मन में कहना है राहुल जो सिगरेट पी रहा है या शराब पी रहा है, कुछ भी कर रहा है, उच्चाटन 108 बारी उस बच्चे का नाम लेके, फिर सिगरेट या शराब, फिर उच्चाटन 108 बारी डेली।
ड्रग्स, कोकीन, चिट्टा, वीड, वीड, अब हमारे फॉरेन के क्लाइंट्स, हाँ
मैं कहता हूँ पर्चे पे लिख के और ये उच्चाटन कर, कर पूरे दिल से मांग लीजिए, एक हफ्ते में देख लीजिएगा उसकी कम हो जाएगी, और वो पर्चा वो जला देना है
उसी मोमबत्ती से, हाँ उसी मोमबत्ती से
ए, उसके जब वो अच्छा तुरंत ही जैसे बोल रहे,
तुरंत ही।
आपने एक चिट पे जैसे राहुल लिखा और नीचे ड्रिंक लिख दिया, ड्रिंक उसकी छुड़ानी है या सिगरेट छुड़ानी है, तो आपने यूं लिख दिया, फिर उच्चाटन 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 108 बार बोलकर फिर उसके बाद वही आपने जला दिया उसी वक्त ही मोमबत्ती के आगे, और जो एशेज होंगी वो या तो यूनिवर्स में ब्लो कर दो या फिर आप डस्टबिन में डाल दो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा
हाँ, बाहर जाके ब्लो कर दो कहीं पर भी, घर के बाहर।
और और इसके अलावा सॉक्स जो होती है गंदी वाली,
ये सॉक्स का उपाय तो इतना ज़बरदस्त है ना कि मतलब बाहर फॉरेन कंट्री में जैसे कई लोग नहीं उपाय कर पाते हैं या बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, तो ये तो बहुत लोगों की इन्होंने ड्रग्स छुड़वाई है इस वाले उपाय से, तो बहुत।
बिल्कुल बिल्कुल।
सड़ी हुई सॉक्स से।
अभी मेरे पास अभी मेरे पास एक केस भी आया था मेरे मालिक, वो जो बच्चा था, बच्चा क्या था, अच्छा खासा आदमी, शादी हो गई थी और वो फॉरेन छोड़ के इंडिया में पड़ा हुआ था, पैसे की कोई कमी नहीं, इंतहा पैसा, यहाँ आके नशों में पड़ गया, पहले वहाँ था छूट गई, फिर यहाँ आया, यहाँ नशों में पड़ गया, फिर पंजाब में वो ड्रग्स बेचने लग गया नशों का खर्चा निकालने के लिए।
हाँ हाँ सड़ी, हाँ।
अब जेल में पड़ा हुआ है तो उसका काम चल करवा रहे हैं हम, कल परसों ही बात हुई है, तो उसकी वाइफ यहाँ है, उसका काम अभी हमने शुरू किया है, तो वो अब उसको जेल से निकलवाएंगे और उसको मैंने उपाय करवाने शुरू कर दिए हैं वाइफ को। तो देखिए ना नशों में क्या, और मैंने फ़ोटो देखी, ओ हो हो प्रभु मैं क्या बोलूं, वो लड़का इतना स्मार्ट, गोरा चिट्टा, इतना अंग्रेज लग रहा वो लड़का, और नशे कर कर के जब दूसरी फोटो भेजी, ओए होए होए, यहाँ चोट, यहाँ चोट, यहाँ चोट, मरा हुआ एकदम काला हो गया। मतलब मेरा दिल, मैंने कहा क्या प्रभु क्या हो रहा है ये बेचारों के साथ। तो क्या करना है आप लोगों ने, सॉक्स जो आपकी पहनी हुई सॉक्स होती है उसको भी आपने जला देना है, क्योंकि अगर जैसे आपके ऊपर कोई नज़र दोष हो, तंत्र मंत्र हो, अला बला कीलक चौकी, भूत प्रेत, जिन जिन नज़र टोटका, कुछ भी हो, उसमें भी आप जला सकते हो, या आपको नशे की आदत हो, आपके बच्चे को हो, पति को, बेटे को, <coughs> किसी को भी, तो उसकी जुराब लीजिए और उसे जला दीजिए।
लेकिन पहनी हुई जुराब होनी चाहिए, उसमें उसकी स्मेल होनी चाहिए।
पहनी हुई,
अब आप पूछेंगे राइट की या लेफ्ट की, तो कोई भी हो जाए, और शनिवार वाले दिन उसको जला दीजिए, जलाकर उसको जो है ना डस्टबिन में डाल दीजिए।
चाहे दोनों जला दो।
एक जलाओ एक, और एक को आप वैसे कूड़े में फेंक दो, एक जुराब को जला दो।
हम इसका लॉजिकल रीजन क्या है?
इससे क्या कहते हैं कि क्या होता है, देखो तंत्र मंत्र कीलक चौकी भूत प्रेत जिन जान, ऐसे बड़े सारे उपाय होते हैं। जैसे क्या कहते हैं बिल्ली रास्ता काट गई उसमें से नहीं जा रहे हैं लोग, और क्या कहते हैं बड़े सारी चीज़ें हैं। जैसे आप नीच आ जाती है तो आप वो करते हो, तब काम पे नहीं शुरू करते, तो ऐसे ना ये बड़े टोटके बने हुए हैं बड़े पुराने, और जिससे बड़ी जल्दी असर आता है।
अच्छा।
तो जैसे नमक से भी हम नज़र उतार देते हैं, रुई की बत्ती से नज़र
जैसे
तो ये ऑरा क्लेंजिंग में ही आ जाता है, ऑरा क्लेंजिंग में ही आ जाता है।
उतार लेते हैं। हाँ, ऑरा क्लिनजिंग समझ लीजिए।
देखिए, जब हम तंत्र करते हैं तो दूसरे के कपड़ा काट के तंत्र होता है,
हाँ, अब आपके बार बार कपड़े जो ना फट जाते हैं, कई लोगों के अंडरवियर बनियानों में छेद हो जाते हैं। अब आप देख लेना, वो कहते हैं हम तो कुछ कुछ हुआ ही नहीं, बैठे बैठे यूं तंत्र मंत्र कर देते हैं। आप फोटो दे दीजिए, किसी को भी तंत्र मंत्र हो जाएगा। लोग फोटो से भी तंत्र मंत्र करा देते हैं। आप यहाँ पर बैठे हुए आपके बनियान और अंडरवेयर में छेद हो जाएगा।
अच्छा।
ऐसे मतलब इतने तंत्र मंत्र के लोग बैठे हैं।
मतलब आपको दिखेंगे वो, आपको बताएंगे आपके घर वाले ये छेद कैसे होने लगे,
तो ये साइन है कि आप पे हो रहा है।
ये साइन है,
ये साइन होता है, ये
ओके।
ये साइन है।
ये नेगेटिव एनर्जी का साइन है। कभी आप कभी पूछना, कभी मेरे अंडरवियर या बनियान में कभी छेद हुए हैं, अपने घर वालों से पूछना कभी, तो वो बताएंगे आपको।
सर छेद तो अक्सर हो ही जाते हैं।
वो बहुत साल पहनने वाले अलग होते हैं। <laughs>
बहुत साल वाला नहीं,
वो जब होता है जब दस दस साल तक एक ही चल रहा है माल।
और जो लोग अपने अंडरवेयर बनियान ना रेगुलरली चेंज नहीं करते ना, मतलब उनके शुक्र खराब होते हैं।
हाँ
अच्छा।
मतलब उसी को ही पुराने से पुराने को घसीटे जाएंगे, खरीदेंगे नहीं नया, तो उनके शुक्र खराब होते हैं।
हाँ।
शुक्र खराब होते हैं पुराना।
ठीक है, ये भी शुक्र के खराब होने की निशानी है।
हर हर थोड़े थोड़े टाइम बाद इन चीज़ों को चेंज करना चाहिए,
चेंज करते रहना, रेगुलरली चेंज करने चाहिए।
अच्छा सर, जैसे आपने बताया, तो ये अंडर गारमेंट्स में ही कब छेद होते हैं या टी शर्ट वी शर्ट किसी में भी मिल जाते हैं?
बिल्कुल ज़रूरी होता। टी शर्ट में भी हो जाएंगे, वैसे अंडर गारमेंट्स में ज़्यादा होते हैं। इस, इस चीज़ को हमने बहुत, अब आपको अजीब सी लग रही होगी अगर आपके साथ नहीं हो रहा, कितने लोग इस समय प्रोग्राम देख रहे होंगे, वो मेरी बात से ज़रूर वाकिफियत रखेंगे कि हाँ यार ये तो होता है।
कह रहे हैं अभी भी छेद है।
<laughs>
अच्छा सर, आपने बीच में एक बात कही थी कि वो बंदा जेल में चला गया तो हमने उसको निकालने के लिए उसका योग लगाया, कुछ उपाय लगाया मतलब।
वो सारे तंत्र मंत्र यही करते हैं, मैं नहीं किसी का ऐसे करती काम। दिवाली आई थी, दिवाली पे आना था आपके पास दोबारा से, तो फिर क्या करा, लोग आ जाते हैं ऐसे, तो कहते हैं वो इनको जरा सा हल्का सा बोलेंगे गुरुजी आप प्लीज़ मेरा तंत्र मंत्र तो उतार दो, उतार दो, तो ये उतारने लग जाते हैं। मैं किसी का तंत्र मंत्र नहीं उतारती जो है ना,
जी बात तो मैं
अच्छा।
क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कि ये सब चीज़ें करने के लिए भी अपने अंदर भी वो होना चाहिए।
आपको देखिए, मैं पहले तो ये आप लोगों को, मेरे मालिक मेरे प्रभु, मैं ये बोलूँगा कि मैं अवश्य ही इन बातों को बिल्कुल भी उजागर नहीं करूँगा इस मंच के माध्यम से, क्योंकि जो असली जो तंत्र मंत्र जानता होगा ना, वो कभी भी मंच पे कुछ नहीं बोलेगा। वो आप लगा लीजिए, वो 101 नहीं 1001% झूठा है जो यहाँ बैठ के तंत्र मंत्र के तरीके और उसके बारे में अगर बात कर रहा है, वो लायक ही नहीं है इस चीज़ के। उसे आने वाले समय में पता चलेगा वो क्या गलती कर रहा है, क्योंकि हमारे गुरु ने बिल्कुल मना किया था इन चीज़ों को कभी भी। ये जो आत्माएं हैं, ये जो शक्तियां हैं, इन चीज़ों को आप मजाक में नहीं ले सकते। पहली बात,
पर, पर सर ये इतना सेक्रेड क्यों रखा जा रहा है? क्यों, क्योंकि जैसे अगर चलो पर्सनली किसी को अब मंत्र पता है तो अपने आप को भी ठीक कर सकता है वो।
आप, आप अगर ये सीक्रेट क्या होता है, आप कभी भी कपड़े दुनिया के सामने नहीं खोलोगे।
हम्म।
आप, आपको मैं बोलूं चलिए बाहर, आप पूरे कपड़े खोल दीजिए बाहर पार्क में खड़े होके, आप कहेंगे मैं मर जाऊंगा तब भी ये काम नहीं करूंगा। तो ये कई बंधन होते हैं, ये कोई आप ये लोग लोगों की बनाई हुई बातें नहीं है, ये बंधन होते हैं। इन शक्तियों के बारे में आप ज़्यादा बात नहीं कर सकते क्योंकि ये अपमान महसूस करती हैं अपना। फिर जब घर पे वो अटैक करेंगी ना आपके परिवार पे कि इतना मजाक क्यों उड़ा रहे हो हमारा, मना कर दिया।
क्योंकि ये जो है ना, ये एक्चुअली क्या है कि अगर हम बैठे हुए ना इस वक्त भी हमारे आसपास में कुछ शक्तियाँ होती हैं जो हमें नज़र नहीं आती हैं। अब आप जैसे क्या कहते हैं कि यहाँ पर चले जाओ, ये जो एम्स है, हॉस्पिटल है, आप रात को कई बार भी निकलोगे, जिनके पास जिनको ऐसी नॉलेज होगी ना तो वो आपको उनको दिख जाएंगी, कोई कोई लेटा पड़ा है, कोई कैसे पड़ा हुआ है, कोई कैसे पड़ा हुआ है, क्योंकि वो रोड एक्सीडेंट्स में मरे हुए हैं, ठीक है। शनि अगर आपके लगन में होगा, ठीक है, उसका चाचा झटके से मर जाता है। शनि लगन वाला अगर किसी के लगन में होगा तो चाचा झटके से मर जाएगा, और वो चाचा जो है ना उसके घर के पास पास में भटकता रहेगा, और उसकी आत्मा जो है कितने सालों के बाद ऊपर पहुंचती है, ऐसे भी होता है। समझ में आई ये
बिल्कुल
तो चाचा का क्या कसूर है भाई उसके भतीजे के शनि लगे?
सारी चीजें? तो चाचा उसका नहीं, वो एक्चुअली क्या है ना, मतलब वो ये उसके ग्रह है, वो उसका प्लैनेट्स हैं, उसके पेंडिंग कर्मा है, जो वो ऐसे ग्रह लेके पैदा हुआ है,
वो उसके प्लेनेट्स है, प्लेनेट्स है।
अच्छा।
तो वो अपने चाचा को लेने के लिए आया बंदा, तो चाचा की उसकी मृत्यु के योग बन जाते हैं अगर कोई शनि लगन वाला बंदा पैदा हो जाए।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
शनि लगन में देख लोगे या तो इंसान टॉप पे होगा या बॉटम में होगा, वो बीच का रास्ता ही नहीं होगा, या तो करोड़पति बंदा होगा या फिर वो बेचारा भीख ही मांग रहा होगा।
बिल्कुल
कोई हरामी चाचा हुआ तो उसे ही मार देगा भतीजे को पैदा होने से बॉलीवुड में।
तो आपने देखा नहीं था हिरण्यकश्यप जो है वो इस प्रकार से जो है वो कैसे कैसे योग में, योगों में ये जो पुरानी जो स्टोरीज होती हैं वो हमें कुछ ना कुछ तो गाइड करती है ना। तो किशन जी का जो था रोहिणी नक्षत्र था, तो इसमें क्या कहते हैं कि क्या हुआ कि अब उनको क्या हुआ कि पहले माँ बाप अलग हो गए उनके, फिर उसके बाद जिससे प्यार किया राधा भी नहीं मिली, है ना, तो उसके बाद उनको श्राप भी मिला, फिर उसके बाद उन्होंने मतलब ये भी ये नहीं, भगवान हमें यही शिक्षा देते हैं कि उन्होंने किस तरह से भोगा, तो हमें भी अपने कर्म जो है वो भोगने पड़ते हैं, लेकिन उस कर्मों को हम ज़्यादा या कम अपने हिसाब से कर लेते हैं, तो ये चीज़ है कर्मों से।
बिल्कुल कर्मों से, कर्मों से हम क्या कर सकते हैं, अपने पाप और पुण्य को बैलेंस कर सकते हैं।
अब जैसे कि हम बताते ही हैं, लाल किताब में ये प्रोसीजर है, उपाय हैं, मैं कहता हूँ अभी भी हैं, और उनके उपाय करने से हम अपने कर्मों को बैलेंस कर सकते हैं, अपने बुरे दिनों को अच्छे कर सकते हैं, और ये सच्चाई है। और हमने खुद उपाय किए हैं। मैं पिछले podcast में भी बोल के गया था कि हमने लाल के, अब आपके पास आने से पहले हम उपाय करके आए हैं, हम डेली उपाय करते हैं लाल किताब के।
तो सर ये जो उपाय होते हैं वो आप जैसे किसी एक्सपर्ट से पूछने होते हैं या आम लोग भी एक लाल किताब
देखिए
नहीं
खरीद के?
नहीं नहीं नहीं, ये यही तो अब यही तो हो रहा है कि लाल किताब में पढ़ पढ़ के लोग यही तो कर रहे हैं कि शनि राहु पहले घर में, राहु दूसरे घर में, राहु तीसरे घर में, ऐसे बताए जा रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं है।
और कई बार उनके ग्रह फल के उपाय भी करवा देते हैं। अब आप ग्रह फल का उपाय करवाओगे तो फिर क्या कहते हैं कि आपके साथ में दिक्कत आ जाएगी। तो तभी तो एस्ट्रोलॉजर, जो ये लोग नए नए एस्ट्रोलॉजर्स भी बन रहे हैं ना, उनके लिए भी मैं बोलना चाहूँगी कि आपको पहले ये देखना है, सबसे पहले तो ये देखना है कि आप एस्ट्रोलॉजी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, आपका गुरु कैसा है, आपका बुध कैसा है। अगर आपकी कुंडली में बुध केतु का योग है तो आप किसी को जो उपाय बताओगे वो उपाय उसको लगेंगे ही नहीं, ठीक है। फिर उसके अगर आपका बुध अच्छा है, आपका गुरु अच्छा है, आपका चंद्रमा अच्छा है, आपकी, आपको इतने लोगों की नेगेटिविटी को सहन कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, ये भी तो चीज़ है। अगर आप सहन करते हैं तो फिर ये चीज़ है।
मैम तो लोगों को तो एस्ट्रोलॉजर की भी कुंडली देखनी आनी चाहिए कि
नहीं नहीं, मैंने पिछले podcast में आपको कहा था, क्या कहा था?
हाँ।
आप गुरु के सामने जाके बैठ जाइए, बस जाके आप जाके बैठ जाइए, आपने कुछ नहीं बताना, गुरु बताएगा आपको, एस्ट्रोलॉजर बताएगा।
हम्म।
सही बात।
और इतने अब तो हमारे पास क्या, हमारे बच्चे भी बोल देते हैं ना, वैसे जनरली जैसे आप लोग बात करते हैं तो हम बोल ही देते हैं, हाँ जी मैडम क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो वो कहते हैं गुरु जी तो बोलते हैं, वो खुद बताएंगे सब कुछ।
हम्म।
मतलब कितने अवेयर हो रहे हैं लोग। अब एक बात मुझे बताइए, जिस गुरु को पूरी ज्ञान है, नॉलेज है, वो आपकी पत्रिका खोलते ही नहीं आपको बता देगा आपको क्या दिक्कत है, क्यों फोन किया है, आपका प्रेजेंट क्या है, पास्ट क्या है, फ्यूचर क्या है, आप कैसे व्यक्तित्व के हैं, वो बता नहीं देगा आपको अगर उसे नॉलेज है।
सही बात है।
तो मैं सबको ये कहना चाहूँगा, जब भी आप किसी एस्ट्रोलॉजर या गुरु के पास जाएं, आप चुपचाप बैठिए, बोलने दीजिए उनको, आपको पता चलेगा। और एक और बात, वास्तुशास्त्री जो है, अगर आप जिससे वास्तु करवा रहे हैं, आप उसे अपनी प्रॉब्लम बताइए। अच्छे वास्तुशास्त्री की बात बता रहा हूं मैं आपको, आप उसे अपनी प्रॉब्लम बताइए और वो आपको बताएगा इस जगह पे ये पड़ा है या उस जगह पे वो पड़ा है। कहानी नहीं।
हम्म।
मैं लोगों को ये कहना चाहूँगा, आप बताइए कि मुझे ये दिक्कत आ रही है जी, मेरे यहाँ पे स्किन में दिक्कत आ गई है। अच्छा वास्तुशास्त्री अपने क्लाइंट को वहीं बैठे बैठे बता देगा आपके घर में ये चीज गलत है।
साउथ, आपके घर में साउथ साउथ ईस्ट में ये पड़ा हुआ है, पाइप पड़ी हुई है। अब क्या कहते हैं कि देखिए, अगर आपके, अगर आपको पैसों की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको पैसों की प्रॉब्लम जो आ रही है ना कि आपने नॉर्थ में लाल रंग करवा रखा होगा, जिसकी नौकरी छूटी है उसने नॉर्थ में जाकर लाल रंग का सोफा रखा, इसलिए नौकरी छूटी उसकी। अब आज सुबह मेरी किसी से बात हुई, दुबई से वो थी, वो कहती है, क्या कहती है कि जैसे ना मेरी, मेरे को, मैंने अभी किसी से कंसल्टेशन ली, उन्होंने कहा कि आपके घर में वास्तु दोष है इसलिए आपकी नौकरी छूट गई। वही घर, वही सब कुछ, सत्रह साल से वो नौकरी कर रही है, एकदम से वास्तु दोष कैसे जाग गया?
वास्तु खराब होगी उसकी।
तो पहले भी तो वो कमा रही थी, पहले भी तो नॉर्थ ईस्ट में किचन थी, पहले भी तो वो था। अगर आपकी कुंडली प्रॉमिस करती है, अगर आपकी कुंडली में है कि आपको कैंसर होगा, तो ही वास्तु आपके ऊपर वो असर आएगा। और जब जब आपकी कुंडली की दशा महादशा चेंज होगी तब तब आपका वास्तु दे, वास्तु जागृत होगा। ठीक है, जैसे कि अगर आपकी सपोज कीजिए आपको बृहस्पति की महादशा लगी हुई है, अब आपको बृहस्पति की महादशा लगी हुई है, आपके घर का नॉर्थ एक्टिव है, अब बृहस्पति के अंदर आपको अंतर्दशा किसकी लग गई, मंगल की, तो इसका मतलब आपका साउथ भी एक्टिव हो गया। अब इन दोनों जगहों को खुद ही ठीक कर लो ना, वहां से उन दोनों जगहों को क्लटर फ्री कर लो, ठीक है, साउथ से नीला हटा दो और क्या कहते हैं कि जो है नीला रंग हटा दो, क्योंकि वो उसके कलर के जोन नहीं है, और बाकी वहां पर देखो क्या क्या एक्टिविटी आप कर रहे हो।
बिल्कुल। आपके पास अगर जन्म पत्री है अपनी, या आपके पास date of birth, time, place of birth है, हमने हजारों लोगों को बता दिया आपकी पत्रिका में कैंसर का योग है और इस समय महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा देख के, सूक्ष्म दशा देख के ये बता दिया इस टाइम पे होगा। ऐसे हजारों केस हैं और मैं आपके चैनल पे लाऊंगा उन लोगों को, उन लोगों को आपके चैनल पे लाऊंगा और वो बताएंगे आपको कि गुरुजी ने और गुरु माँ ने हमें बता दिया था इस समय कैंसर होगा। उस समय वो हमारा मजाक उठा उड़ाया उन्होंने कि ऐसा मेरे तो कोई, मैं चेकअप करवाते रहता हूँ, कुछ है ही नहीं। लेकिन एक साल बाद, दो साल बाद जब हमने टाइम दिया था, वो लोग हमारे पास आए, हमें कैंसर हो गया और तब भी हमने उन्हें कैंसर से बचाया। और मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैंने एक podcast में आपके बोला था कि हल्दी की चने की दाल रख के हमने एक इंसान का लीवर बचा लिया था। उस बात पे कई लोगों ने कहा ये कोई साइंस है, ये मेडिकल है, हॉस्पिटल बंद होने चाहिए, इनको वहां पे बिठाना चाहिए। और मैं ऊपर वाले की दया से झूठ बोलने वाला इंसान नहीं हूँ। आपने भी थोड़ा बहुत तो ये ज्ञात नहीं लिया होगा कि मैं प्रभु जी झूठ इतना नहीं बोलता, है ना, इतना तो आपने जान ही लिया।
बिल्कुल।
तो हमने सच्ची में हल्दी की गांठ रखवा के, हल्दी की चने की दाल रखवा के लीवर रिकवर करवाया है लोगों का। हमने सामान दबवा के, छोटा मोटा सामान क्या लहसुन की कलियां दबवा के तक लोगों को ठीक करवाया है। हमने मटकी में दूध रखवा के और फ्रिज में जमवा के माता को बचाया है और लाखों करोड़ों रुपए लोगों को कमवाए हैं इन छोटे छोटे उपायों से।
और संजीव जी अभी किसी का जो है,
और ये वाला उपाय अगर आपका चौथा घर खाली है वर्षफल में, मैं बोल के जाना चाहता हूँ आज सबको, अगर आपका चौथा घर खाली है वर्षफल में तो आप एक मटकी में दूध फ्रिज में जमा के देख लीजिए। आप आज आपकी मैं देखूंगा पत्रिका आज, और ये अगर किसी के बनता होगा करवाऊंगा, मुझे एक हफ्ते में बताना क्या आनंद आ रहा है आप। एक सिर्फ मात्र दो तीन रुपए के दूध में,
बिल्कुल सही बात है। और कई लोगों के तो पैरों के पैर भी ठीक करवाए हैं, सिर्फ उनके पैर के ऊपर 58 नंबर ग्रीन कलर के स्केच पेन से लिख के।
अच्छा ये हाँ।
ये कैसा उपाय? देखो आपके किसी के भी अगर जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, आपके पैरों में दर्द हो रहा है, ठीक है, पैरों में दर्द हो रहा है, आप अपने पैरों पर 58 नंबर लिख लीजिए। अब मैं ये नहीं बताऊंगी कि क्यों 58 का क्या कॉम्बिनेशन है, उसको पैरों पे आप लिखिए 58 नंबर, लेकिन पैर लिखना आपने ग्रीन कलर के स्केच पेन से है। जिनकी टांगों में, घुटनों में, सर, ये जो पैरों में, एंकल्स में यहाँ पर दर्द हो जाता है, या जो बूढ़े लोग भी हैं उनको भी आराम आ जाएगा 58 नंबर लिखने से।
मैम ऐसे 58 लिखना है या
हाँ 58 यहाँ पर जैसे ये ये देखिए, ये देखिए, ये 5 और यहाँ पर 8, ये 58 और यहाँ पर ग्रीन कलर के,
मतलब
मतलब सामने बंदा खड़े होके लिखेगा,
हाँ किसी से लिखवा लीजिए।
अब अब आप आपके फोन नंबर में 28 या 82 आ जाए, 82 आ जाए, तो आपकी दवाइयों में, हॉस्पिटल में, बीमारियों में पैसा खर्च होगा। अब कई लोग बोलेंगे कि हाँ हो रहा है, कई लोग बोलेंगे ए, ये कोई बात है।
हम्म।
जिनके साथ हो रहा है फिर अगेन वही बात आती है,
उनके फोन नंबर चेक।
उनकी कुंडली में?
कुंडली में भी योग होना चाहिए, महादशा भी कमजोर होनी चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं दवाइयों में, बीमारियों में उसका पैसा जा रहा होगा।
जाएगा।
नोट कर लेना सारे, आज देख लेना आप, देखिए।
और संजीव जी वो जो टांगों में कमजोरी में भी तो ये वाला,
बिल्कुल बिल्कुल 34 और 43 नंबर जिसके फ़ोन में होगा उसकी टांगों में आपको कोई ना कोई परेशानी, टांग टूटना, टांग में रॉड डलना, टांगों में दर्द होना, कमजोरी आना, ये भी नोट कर लें सारे।
और कई बार तो पैरालिसिस भी हो जाता है लोगों को।
पैरालिटिक अटैक भी, टांगे रह जाती हैं उनकी।
सिर्फ थ्री फोर या
थ्री फोर और फोर थ्री दोनों का कॉम्बिनेशन, थ्री फोर और फोर थ्री इसका।
अच्छा,
और इसके लिए तो अब हमने क्या कहते हैं कि लोगों को, जो लोग जागरूक होना चाहते हैं उसके लिए जो है ना अब हम पीडीएफ पूरी बनाकर देते हैं ताकि आप अपने आप खुद चेक कर लो, ठीक है ना, पीडीएफ से चेक कर लो।
पीडीएफ देने लग गए हम।
और बाकी कई लोग हैं जो बड़े इंटरेस्टेड होते हैं कि ये साइंस कैसी है भाई, क्या है, तो हमने अब क्लासेस के लिए भी हम स्टार्ट कर रहे हैं कि क्लासेस उनको देंगे तो समझ में आएगा।
मैम इनके नंबर में आता फोर थ्री,
किनके?
फोर थ्री और थ्री फोर दोनों आना चाहिए।
फोर थ्री और थ्री फोर दोनों में से एक भी आ सकता है, थ्री फोर
दोनों चाहिए, दोनों में से कोई एक आना चाहिए।
फोर थ्री
और फोर थ्री।
थ्री
हाँ हाँ, पैरों में तो मेरे चोट लगती रहती, दर्द तो रहता है।
हाँ फोर थ्री लगती रहती है ना।
हाँ, तो क्या नंबर बदल लूँ क्या?
कहाँ दर्द रहते हैं?
नहीं, आप अपने अब देखिए, अब आप नंबर तो बदल नहीं सकते।
हाँ।
क्या बात पूछी, देखिए क्या हम साक्षी जी ने प्रोग्राम के शुरू में क्या बोला था, क्या बोला था आपके सामने सामने ही देखिए भविष्यवाणी साक्षी जी की।
देखिए संजीव जी, यही लोग बोलते हैं।
साक्षी जी ने बोला था ये चार नंबर है राहु, इनके ही क्विक विचार आते हैं, आ गए एकदम से, एकदम से इन्होंने क्या बोला, ओहो मेरे भी आता है, आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया। और मेरी बात क्या थी,
हमारे में आता नहीं ना।
नहीं मेरे में मैंने इसको बता तो दिया था अभी, ध्यान दे तो दिया।
और इन्होंने प्रश्न क्या था, अरे बच्चों कैसे, ये बताइए आप पहले तो,
हाँ।
हाँ।
ये क्या है राहु, विचार फटाफट आना। और मैंने क्या कहा था, सेनापति फटाफट बताओ जल्दी एक्शन, देख लिया
करेक्ट।
सर तुरप का एक है ये हमारे।
ये ये देख लीजिए आप, हमारी प्रेडिक्शन में कोई कमी है तो आप बताइए।
<laughs> नहीं नहीं सर।
अब आप क्या कीजिए, अभी प्रोग्राम के बाद आपका नंबर सेट कर देंगे हम, आप एक नंबर उस डिजिट का ले लीजिए,
जैसे मैं आपको बता देंगे कि ये चार पांच नंबर हैं, इनको रिपीट करवा लो।
आपके लक्की नंबर जैसे आपका लक,
तो मोबाइल नंबर चेंज हो जाता है?
नहीं, अब क्या करना है आपने अपने मोबाइल को तो उसी से, क्योंकि आपने बहुत सारे लोगों को नंबर दे रखा है, अब ये प्रॉब्लम आपको फ्रीक्वेंटली आ रही है, तो आपने क्या करना है कि एक तो 58 वाला बता दिया कि 58 नंबर कर लो, और साथ में उस नंबर को, उस नंबर पे कॉल डिवर्ट कर लो, अपनी कॉल डिवर्ट कर लो उस नंबर पे।
हाँ
तो जो नया नंबर लोगे ना, अपने डिज़ाइन किया हुआ नंबर लोगे, उस पर कॉल डिवर्ट कर लो,
ये भी सही आइडिया है, किसी को बताना भी नहीं पड़ेगा चेंज हो।
है ना। अब जो नेम हम चेंज करते हैं लोगों के, वो कहते हैं कि मैडम क्या कहते हैं पासपोर्ट भी चेंज कर लूँ, और क्या कहते हैं वो आधार कार्ड भी चेंज कर लूँ।
ऐसा हो सकता है, सारे डॉक्यूमेंट्स में है, यहाँ है फलान है, आपने बोल दिया नेम चेंज कर दिया।
हम उसको कहते हैं कि भाई पहले तो अपने Instagram अकाउंट पे चेंज कर ले नाम, नाम को, उसके बाद Facebook पे चेंज कर ले, फिर उसके बाद YouTube का अकाउंट बना के चेंज कर ले, सर्वर का इम्पैक्ट पड़ेगा,
बस।
हाँ।
वो उसका अपने आप समझ में आ जाएगा, उसको एक डेढ़ महीने में समझ में आ जाएगा मेरे साथ क्या हो रहा है, क्यों हमारे कहने पे अपने सारे डॉक्यूमेंट चेंज कर रहे हो।
पहले रिजल्ट देखो।
और लोग तो पता क्या करते हैं, मैंने आजकल देखा है कि लोग पता क्या करते हैं, हर किसी को मिडिल लाइन से ना दे दिया 42 का कंपाउंड, 42 का कंपाउंड ले लो, तो ये ले लो, 6 नंबर पे ले आओ भाई इसको। अरे भाई ये तो देख लो वो एक नंबर वाला व्यक्ति है, एक नंबर क्या है सूर्य, दे दोगे उसको 6 नंबर, जिंदगी उसकी खत्म हो जाती है।
सही बात है।
ठीक है, वो क्या कहते हैं कि अब ऐसे कॉम्बिनेशंस देखने पड़ते हैं ये सारी चीज़ें।
और भी कोई नंबर है मैम जिससे बच के रहना चाहिए?
भाई सेवन टू टू सेवन को देख लो, सेवन टू टू सेवन आपको यूरिन में एक मेरी रील वायरल हुई थी, 10 मिलियन व्यूज़ पहुंच गए थे उसमें, सेवन टू टू सेवन का दे रखा था। अब वन एट एट वन का देंगे तो उसमें क्या कहते हैं कि स्पाउस की हेल्थ ही खराब रहती है बेचारे की। वन सिक्स और सिक्स वन में भी स्पाउस की हेल्थ खराब रहती है। अब अगर टू वन और वन टू का अगर जिसको बड़े ब्यूटी से बड़ा प्यार है, उसको हम कहते हैं भाई तू वन टू और टू वन का कॉम्बिनेशन ले ले, तेरी ब्यूटी पे इन्हेंस के ऊपर ही आप काम करने लग जाओगे, आपका ऑटोमेटिकली ध्यान आपका चला जाएगा।
अब लोग साक्षी जी कई बोलते हैं कि जैसे हमारे पास सात आठ नंबर हैं, फ़ोन नंबर हैं, बच्चों को दे रखे हैं, दस बारह नंबर है, तो जैसे हम लिखवा देते हैं तो लोग कहते हैं आपके भी तो फ़ोन नंबर में ये नंबर है, आपके भी तो फ़ोन नंबर में ये नंबर है।
जो बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, पकड़ लेते हैं हमें एकदम से, पकड़ लेते हैं।
नीचे कमेंट्स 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 मार,
तो उनको ये मैं बोलना चाहूँगा कि जो हमारे नंबर है, जो यूज़ कर रहा होता है उस पर इम्पैक्ट आता है। तो जो हमारे बच्चे कार्यालय में वो यूज़ कर रहे हैं, हम नहीं यूज़ कर रहे,
और वो उनके लिए कंपैटिबल है।
उनको उनको अफेक्ट करेगा वो नंबर।
और ये भी आप कुंडली से ही देखते हो कि किसका किसको नंबर कौन सा ज़्यादा
किसको कौन सा नंबर है तो हम कहते हैं भाई तू ये वाला नंबर यूज़ कर, तू ये वाला नंबर यूज़ कर, तू ये वाला नंबर यूज़ कर, ये चीज़ें है ना। तो ये जब हम लोगों का डिज़ाइन कर रहे हैं तो अपना भी तो करेंगे ना।
मैम लास्ट टाइम जब आप आए थे आपने बड़े अच्छे इटालियन स्विच वर्ड्स बताए थे कुछ कॉमन सी प्रॉब्लम्स के लिए, तो इस बार आप कुछ लाए हो?
तो लोगों ने ये बोला था कि संजीव जी की वैदिक नहीं बताया आपने, वैदिक नहीं बताया।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। वैदिक नहीं बताया, ये नहीं बताया। एक हमने बताया था प्रोसो प्यारे। मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे कार्यालय में इतने लोग पहले प्रोसो प्यारे को यूज किया है और कहते थे हमारी सेल पाँच हजार थी दिन की, पचास हजार होगी।
अच्छा।
कह रहे हम भगे भगे आपके पास आए।
सर जो ये वाला podcast देख रहे हैं उनके लिए एक बार रिपीट कर दो, ये किस लिए होता है स्विच वर्ड?
ये इटालियन वर्ड्स होते हैं। ये प्रोसो प्यारे जो होता है, आप खाली बैठे हैं, काम नहीं आ रहा, आप दुकान में बैठे हैं या फूड वैन में बैठे, कहीं पे भी बैठे, काम नहीं आ रहा, आप क्लाइंट के लिए प्रोसो प्यारे प्रोसो प्यारे बोला, क्लाइंट ही क्लाइंट, ग्राहक ही ग्राहक।
कितनी बार, कितनी बार बोलना है?
आप बोलते रहिए, थोड़ी देर बोल दीजिए, क्या है।
दस मिनट बोल दीजिए, नहीं तो कम से कम इक्यावन बार इसको बोलना होता है।
मन के अंदर बोलना है, मतलब बैठे बैठे आप।
और आपको पैसा नहीं आ रहा, कॉन्वलेक्सा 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 कॉन्वालेक्सा मनी के लिए, आहा हा हा, आनंद ही आनंद।
तो सर ये कोई राशि के लिए है या ये हर हर एक इंसान के लिए?
हर कोई, हर कोई इतना मजे आ रहे हैं लोगों को, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, इतने मजे आ रहे हैं हमें, इतने लोगों के फोन आ गए कि क्या वर्ड्स बता रहे हैं।
मतलब ये एक जनरल उपाय हो गया लोगों के लिए।
जनरल उपाय है, कोई भी कर सकता है।
जनक, अब कोई बीमार रहता है, आप क्या बोलेंगे? अश्विना अश्विना अश्विना। ये अश्विनी कुमार जी हैं, हमारे हिंदुओं के गॉड हैं, हेल्थ के डॉक्टर हैं।
जो हमारे देवताओं के गुरु, देवताओं के डॉक्टर अश्वनी, जिनकी हम पूजा नहीं करते धनतेरस पे, वो
हाँ
और एक और हैं हमारे दुरंत देव, दुरंत देव। आप जैसे कहीं फंस गए, कहीं लड़ाई होने वाली है, कहीं एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया, फंस गए, पुलिस पकड़ने वाली है, दुरंत देव दुरंत देव दुरंत देव दुरंत देव, आहा, दुरंत
दुरंत।
दुरंत देव, वो तुरंत आके आपको बचा देंगे दुरंत देव।
देव।
अच्छा।
अच्छा।
हाँ, तो ये बहुत ज़्यादा मैजिकल चीज़ें हैं, करके देखो, इससे फ़र्क पड़ता है और बहुत लोगों को पड़ा है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और जो संजीव जी क्या कहते हैं कि जैसे नींद भी ना आ रही हो किसी कई लोगों को,
और और भी कोई है?
तो तो क्या बोलना है? सोमा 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 सोमा। आप मुश्किल से एक मिनट भी नहीं बोलेंगे और
और किसी को गर्लफ्रेंड चाहिए हो ना मिल रही हो?
ओए होए,
तो गर्लफ्रेंड
बंदी बंदी।
क्या बोला आपने?
वगैरह ये बोल दे रहे बंदी बंदी।
सर कह रहे गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड बंदी बंदी। सर भी स्विच हो गए, कह रहे ये वाला वर्ड ज्यादा अच्छा है।
अभी ये भी मैं बता दूं तो सारे करने लग जाएंगे फिर।
नहीं ये नहीं, ये नहीं संजीव जी,
मैं बता देता हूँ, अगर किसी को गर्लफ्रेंड नहीं मिल रही है, लड़की नहीं मिल रही है, तो आपने क्या,
ये मत बताओ संजीव जी,
शादी वाला बता दे तो कि जल्दी शादी हो जाए।
हाँ ये शादी के लिए भी है, हर ये लग्जरी के लिए, पैसे के लिए, गाड़ी के लिए, हर चीज़ के लिए है ये। ये शुक्र का उपाय है। दही से अपने गुप्तांग धोना शुरू कर दीजिए,
प्राइवेट पार्ट्स।
प्राइवेट पार्ट।
अच्छा,
तो बंदी बंदी फिर, फिर नहीं, फिर बंदियां,
इसलिए मैम कह रही थी ये मत बताओ।
शैतान हो जाएंगे बच्चे सारे। जय श्री राधे।
राधे राधे संजीव जी।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत।
हाँ, और जैसे बच्चे बिगड़ रहे हैं, ठीक है ना,
बच्चे बिगड़ रहे हैं, ये बड़ा बड़ा टेंशन।
घर वालों कहना नहीं मान रहे, बदतमीजी कर रहे हैं, वो वाली चीज।
आजकल तो बच्चों ने आतंक मचा रखा, मत पूछो जी। आजकल तो बच्चे यूं करके माँ के सामने हम हम छाती पहले बाहर निकल जाती है। तो क्या करे, आपने पेपर पे लिखना है अपने बच्चे का नाम, कम्बखत मारे को पता ही नहीं चलेगा, चुप हो जाएगा अपने आप।
बिल्कुल। हम्म,
नम लिख लिया और ना फ्रिज पे चिपका दीजिए उसका नाम, फोटो के पीछे उसका नाम लिख के फ्रिज पे चिपका दीजिए, थोड़े दिनों में ठंडा हो जाएगा।
उसकी फोटो के पीछे लिखकर उसका नाम।
फ्रिज का क्या काम होता है?
कूल
ठंडा करना
को
अंदर की तरफ या बाहर की तरफ कि फ्रीजर में चिपका दे।
अंदर का
नहीं, ज्यादा नहीं जमाना।
कभी ठंडा ही पड़ जाए,
कभी आदमी निपट जाए, ठंडा पड़ गया खत्म,
कभी शरीर ही ठंडा पड़ गया बेटे।
ये कैसा उपाय बताया आपने?
मेरे तो बालक ही निपट गया।
लड़का ठंडा पड़ गया जी।
जी कल को ये ना हो जाए ना कि लोग अपने अपने पति को ठंडा करने के लिए, अपनी पत्नी को ठंडा करने के लिए,
पति रात को सोया गरम, सुबह ठंडा उठा।
ये सर बीवियों के लिए भी है, उन्हें ठंडा करना हो तो।
नहीं नहीं बच्चों के लिए, बच्चों के लिए।
बच्चों के लिए भी।
अच्छा मैम, जिनके जैसे मान लो वो कपल में प्रॉब्लम चल, शादी के बाद प्रॉब्लम्स चल रही है सास बहू में या हस्बैंड वाइफ, उनके लिए भी कुछ है?
देखो करने को तो फिर हम बहुत चीज़ें कर देते हैं,
नहीं ऐसा कुछ वर्ड क्विक कोई मन में चैंट कर ले ऐसा कुछ?
तो उसके लिए जैसे सास बहू में प्रॉब्लम है तो आपको राहु को ठीक करना पड़ेगा, राहु को ठीक करना पड़ेगा क्योंकि राहु जो है वो ससुराल का कारक होता है। तो अगर सास में और बहू में जो है ना, तो अपनी सास बहू दोनों अपनी फ़ोटो को जो है लगाकर एक गोल्डन कलर के फ्रेम में अपने रिश्तों को अच्छा करने के लिए साउथ वेस्ट में लगा दें, साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में लगा दें।
और आजकल एक जो हमारी प्यारी बहना बड़ी फेमस हो रही है,
Just looking like a wow.
Looking like वो वो हमारी ही क्लाइंट है,
सर ऐसा क्या उपाय करा आपने जो वो बिल्कुल ही वाओ चल गई उनकी?
वो हमसे जुड़ी हुई है, काफ़ी सालों से जुड़ी हुई है। और साक्षी जी ने उस दिन वास्तु करवाया था, उनका अट्रैक्शन जोन में मिरर लगवा दिया था शॉप में जाके, तो वो इतना ज़्यादा दुनिया अट्रैक्ट हो गई, फेमस हो गई वो, कि आप देख ही रहे हैं।
देखा था वो बिग बॉस में भी गई थी अभी। और
जी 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो दोस्तों अगर आपको भी अपनी ज़िंदगी करवानी है वाओ, तो प्लीज़ संजीव जी और साक्षी जी के पास आओ, इनसे जुड़ी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। ऐसे मज़ेदार podcast हमारे यहाँ पर तो आपको मिलते ही रहेंगे। सर मज़ा आ गया आप दोनों से बात करके और ऑडियंस की बहुत हेल्प भी हो गई, हमें बहुत मज़ा आया हंसी मजाक में।
बिल्कुल। और ऑडियंस भी ज़रूर हंसी होंगी आज पक्की।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सर आप ज्ञान और उपाय तो देते हैं, आप मजाकिया भी हैं तो इसमें तो मज़ा ही आ जाता है जो आप मजाक मारते हो ना बीच बीच में। और सर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जो हमने कपड़े पहने ये भी आ, ये आप ले सकते हैं हमारी Website.
ये आप ले सकते हैं।
हाँ प्रणाम, मैं हिंदू हूँ।
हाँ हाँ
ये है भूत से डर नहीं लगता, इंसान से लगता है।
बिल्कुल सही बात है, भूत से डर नहीं, इंसान से डर।
वाह वाह वाह,
और ये स्पिरिचुअल,
स्पिरिचुअल, वाह भाई वाह,
और भी बहुत मज़ेदार डिज़ाइंस हैं।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर,
realhit store dot com दोस्तों आप,
और देखिए कपड़े का काम आपने किया है तो ये शुक्र से रिलेटेड ही है, और शुक्र जो है आपका बहुत बढ़िया है।
बिल्कुल बिल्कुल,
ये सजेशन आप ही ने दिया था मैं पिछली बार।
हाँ, हमने दिया था आपको कि शुक्र का काम तो बहुत ही बढ़िया आप लोगों के लिए, बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अब उम्मीद है धनाधन सेल हो हमारी भी।
बहुत बढ़िया।
और आ, मैं मैम वैसे हमारा ये था मकसद कि जो हमारी मर्च या जो हमारी फैमिली से ऐसे जुड़ेगा, तो जैसे चैनल का नाम realhit है, तो अगर लोग ये मानते कि हमने ज़िंदगी में कुछ उखाड़ा है, कुछ अच्छा करा है, हम सच में realhit के मेंबर हैं, हम डिज़र्व करते हैं, तो वो लोग ये मर्च ले सकते हैं। तो ये इसके पीछे की सोच है। realhit store dot com से आप ले सकते हो दोस्तों। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, साक्षी जी और संजीव जी से आप Instagram पे भी जुड़ सकते हैं। ये अपने Instagram पे, अपने YouTube पे बहुत सारे उपाय, बहुत सारी रेमेडीज़ देते रहते हैं। इनको रेमेडी स्पेशलिस्ट भी कहा जाता है, जैसे कि आज इन्होंने कितनी चीज़ों की यहाँ पर रेमेडी बताई। आप ज़रूर इनसे जुड़िए एंड uh, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे आपसे नए podcast के साथ। Till then bye bye, take care, Radhe Radhe.
bye bye जी, राधे Radhe.
Radhe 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 Radhe.
Radhe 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 Radhe.